जय जिनेंद्र दोस्तों, Jain Pathshala आपका स्वागत करता है। इस video में हम देखेंगे Rohini की कहानी और Rohini तप कैसे किया जाता है। Rohini का संक्षिप्त जीवन। एक समय चंपा नगरी में श्री वासुपूज्य स्वामी का पुत्र मघवा नामक राजा राज्य करता था। उसके एक सुंदर स्वभाव वाली रूप लावण्य से युक्त लक्ष्मी नाम की रानी थी तथा आठ पुत्रों के ऊपर रूप लावण्य से युक्त सौभाग्य गुण भूषिता Rohini नाम की पुत्री थी। उसकी विवाह के लिए राजा ने स्वयंवर मंडप की रचना करवाई और अनेक राजकुमारों को आमंत्रित किया। सर्व कुमार मंडप में आकर अपने अपने स्थान पर बैठ गए। उस वक्त राजकुमारी Rohini सोलह श्रृंगार करके पालकी में बैठकर अनेक सखियों के साथ स्वयंवर मंडप में आई। एक सखी राजकन्या के आगे आगे चलकर प्रत्येक राजपुत्र के नाम, गोत्र, बल, वय, यश, रिद्धि वगैरह का वर्णन कर रही थी। राजकुमारी अन्य समस्त राजकुमारों का त्याग कर नागपुर के राजा वीतशोक के पुत्र अशोक कुमार के कंठ में वरमाला डाल देती है। राजा ने महोत्सव पूर्वक विवाह किया। कई दिनों के पश्चात अशोक कुमार ससुर से सीख लेकर हाथी, घोड़े, रथ, पैदल, वस्त्र भूषणों से युक्त अपनी पत्नी के साथ प्रस्थान कर नागपुर पहुँचे। राजा ने भव्य महोत्सव किया। कुमार Rohini के साथ आनंद पूर्वक रह रहा था। एक दिन शुभ मुहूर्त में वीत शोक राजा ने अपने पुत्र का राज्याभिषेक किया और दीक्षा अंगीकार कर ली। अशोक राजा ने क्रमशः आठ पुत्र और चार पुत्रियां हुई। एक वक्त राजा Rohini रानी के साथ अपने सात मंजिल के महल में बैठा हुआ लोकपाल नामक अपने कनिष्ठ पुत्र को गोद में लेकर खिला रहा था। उस समय नगर में किसी एक स्त्री का प्रिय पुत्र गुजर जाने से वह विभाचारी विलाप करती हुई महल के समीप मार्ग से जा रही थी। इस दृश्य को देखकर रानी ने पूछा, हे महाराज, यह कौन से किस्म का नृत्य है? राजा ने कहा, प्रिय, अहंकार नहीं करना चाहिए। सुख दुख हर व्यक्ति के जीवन में आते हैं। रानी ने कहा, प्रभु, मगर मैंने ऐसा नृत्य कभी नहीं देखा, इसलिए ही आप।
तब राजा ने कहा, प्रिय, इसका पुत्र मर गया है, अतएव यह रो रही है। पुनः रानी ने पूछा, स्वामिन, इसे रोना किसने सिखाया? रानी के अजीब प्रश्न पर राजा क्रोधित होकर कहने लगा, अभिमानिनी, देख, मैं तुझे रोना सिखाता हूँ। ऐसा कहकर रानी के गोद में रहे हुए बच्चे को उठाकर राजा ने जमीन पर फेंका। उस समय वहाँ रहे हुए सभी लोग हाहाकार करने लगे, लेकिन रानी के हृदय में लेश मात्र भी दुख नहीं हुआ। इधर नगर के अधिष्ठाता देव ने नीचे गिरते हुए राजपुत्र को अधर झेल कर सिंहासन पर बिठा दिया। ऐसे चमत्कार से चमत्कृत होकर सर्वजन कहने लगे, आहा, महारानी Rohini का आदर्श जीवन धन्य है कि जो दुख की बात तक भी नहीं जानती। उस वक्त श्री वासुपूज्य तीर्थंकर देव के रूप्य कुंभ और स्वर्ण कुंभ नाम के दो ज्ञानवंत शिष्य पधारे। राजा परिवार सहित वंदन करने गया। गुरु महाराज ने धर्म देशना दी, सुनकर सर्व सभा हर्षित हुई। उस समय राजा ने विनम्र भाव से पूछा, हे भगवान, मेरी पत्नी Rohini देवी ने पूर्व में ऐसे कौन सी तपस्या की थी जिससे दुख की बात तब तक भी नहीं जानती? साथ ही कौटुंबिक सुख में इसकी रत्न कुक्षी में से आठ पुत्र और चार पुत्रियां उत्पन्न हुई। मेरी भी इस पर असीम स्नेह है। इन सर्व संयोग के कारणभूत इसका पूर्व भव वृत्तांत बताने की कृपा कीजिए। Rohini का पूर्व भव। इस ही नगरी में धनमित्र नाम का एक सेठ रहता था। उसके धनमित्रा नाम की एक पत्नी थी। उसके कुत्सित गर्भाशय में से एक दुर्भागिनी कुरूपा दुर्गंधा नाम की पुत्री उत्पन्न हुई थी। कन्या की ऐसी स्थिति देखकर कोई भी व्यक्ति उसके साथ विवाह नहीं करता था। पिता ने अपना पिंड छुड़ाने के लिए एक मृत्युदंड पाए हुए चोर को मुक्त कराकर उसके साथ पुत्री का विवाह कर दिया, किंतु मौका देखकर वह चोर रात को ही भाग गया। समाचार मिलने पर सेठ को बहुत दुख हुआ। उसने अपनी दुखी पुत्री को भी आश्वासन देकर कहा, हे पुत्री, तू विलाप मत कर, अपने घर के दरवाजे पर बैठकर निरंतर दान पुण्य कर, जिससे तेरा दुष्ट कर्म। पिताश्री की आज्ञा अनुसार वह बालिका दान देने लगी। एक दिन एक ज्ञानी गुरु भगवंत का पदार्पण हुआ। सेठ ने कौटुंबिक सह व्यक्तित्व वंदन करके अपनी पुत्री की अवदशा का कारण पूछा। तब मुनिराज ने दुर्गंधा का पूर्व भव फरमाया। उन्होंने कहा, गिरनार नगर के अंदर पृथ्वीपाल नामक राजा राज्य करता था। उसके सिद्धिमती नाम की एक रानी थी। एक बार राजा अपनी पत्नी को साथ लेकर वन क्रीड़ा करने को जा रहा था। उस समय मासकमन के पारने भिक्षा के लिए आते हुए सागर नामक मुनिश्रेष्ठ को राजा ने देखा। उनकी प्रभावशाली मुख मुद्रा को देखकर राजा हृदय में विचारने लगा, यह गुण निधान महात्मा तीर्थ स्वरूप पुण्य क्षेत्र है। इनके दर्शन मात्र से ही महापुण्य है। कहाँ भी है साधुओं का दर्शन पुण्य है, कारण कि साधुजन तीर्थभूत है। यद्यपि इसमें भी अधिकता यह है कि तीर्थ को कालांतर में फल प्रदान करते हैं, परंतु मुनिजनों का समागम शीघ्र ही फलितार्थ होता है। राजा ने विचार किया कि इस निष्प्रभ मुनिराज को दान देने में से महाफल होगा। अतः अपनी प्रियतमा को कहा कि हे प्रिय, तू यहाँ से घर जा और इन मुनीश्वर की आहार दान से भक्ति वर कर वन क्रीड़ा के आनंद में क्षति होने से भीतर द्वेष और बाहर से आनंदित दशा का ढोंग कर राजा की आज्ञा अनुसार रानी वापस लौट आई, लौट गई। घर पर आकर द्वेष साथ मुनिराज को कड़वे तुम्बे का आहार बहरा दिया। मुनि महात्मा ने उस आहार का पारना किया, जिससे कालधर्म पाकर शुभ ध्यान द्वारा देव बने। इस हकीकत का समाचार राजा को मिलने पर राजा ने तिरस्कार करके रानी को देश निकाला दे दिया। कहते हैं, अतिशय उग्र पुण्य और पापों का फल इस ही भव में प्राप्त होता है। इस नियम के अनुसार वह रानी सातवें ही दिन कुष्ठनी हुई। बहुत समय तक जैन धर्म की निंदा करके मरकर दिट्टी नारक में गई। वहाँ से निकलकर तिर्यंच योनि में उत्पन्न हुई। पश्चात सातवीं नरक में गई। इस तरह वह परमात्मा सर्व नारकों में घूमती रही। पश्चात क्रमशः सर्पनी, ऊँटनी, सियालनी, कुकड़ी, सुअरनी, कोकिला, जलौक, उंदरी, कागला, कुत्ती, बिलाड़ी तथा गाय के भव में अवतरित हुई। अंतिम गाय के भव में गुरु महाराज ने उच्चारित नवकार मंत्र की उसने अनुमोदना की। उसके प्रभाव से मनुष्य भव में अवतरक कर यह दुर्गंधा नाम की तेरी पुत्री बनी। यह सब सुनकर दुर्गंधा ने जाति स्मरण द्वारा अपना पूर्व भव जाना। तब हाथ जोड़कर गुरु महाराज ने सविनय पूछा, हे भगवान, इस दुख से अब मेरा निरस्तर कैसा हो हो सकेगा? दयालु मुनिराज ने फरमाया, तू विधि पूर्वक रोहिणी तप कर, जिससे तेरे सारे दुख नष्ट हो जाएंगे। रोहिणी तप की विधि। रोहिणी नक्षत्र के दिन उपवास करके श्री वासुपूज्य स्वामी के बिंब को अष्टद्रव्यों से पूजन का विधान समझाना, श्री वासुपूज्य अर्हते नमः इस पद का दो हजार जाप करना, कौसग, प्रदक्षिणा और खमासमण अरिहंत पद के समान बारह बारह करना चाहिए। यदि पौषध किया हो तो सर्वद्रव्य क्रियाएं पारने के दिन करना। गीतार्थ सम्मत है। सात वर्ष सात महीने पर्यंत इस व्रत का आराधना करना चाहिए। पश्चात यथाशक्ति उजमना करनी चाहिए। तो धन्यवाद दोस्तों, अच्छा लगे तो लाइक, शेयर, comment एवं सब्सक्राइब भी कीजिए।